आज इसी क्षंड से इस पीपल के व्रिक्ष के नीचे मिलूगा जिससे की संपूर संसार और उनकी पीडाय मुझ तक बहुत सके ताकि ये संसार इस बरण रखे कि कैसे इसी पीपल के व्रिक्ष से बान कर महादेव में मेरी मरियादा निश्चित करी थी जो कोई भी मुझे काला तिल, काली उड़क और तेल चड़ाएगा मैं उसके सबी दुखों को हरने का संपूर उप्रेतन करूँगा संसार में जो कोई भी संपूर श्रधा और मन से महादेव की पुजा करेगा किसी भी रूप में अर्चना करेगा तो उस पर से शनी दोश संपूर समाप्त हो जाएगा आज सरी ये संपूर संसार शनी को शिव के शिष्षके रूप में जानेगा महादेव ने शनी देव को कराया अपने कर्तब विकाभाद इसलिए कालांतर तर ये स्थान शनी शिंगनापुर के नाम से जाना जाएगा जो आने वाले समय में आपका सबसे बड़ा तीर स्थल होगा